नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology की और एक वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे fibromyalgia के बारे में। Fibromyalgia क्या है, fibromyalgia डिजीज का symptoms क्या है, fibromyalgia डिजीज को treatment हम कैसे करें, उसका कॉज क्या है, ये सारी चीज़ जानेंगे इस वीडियो में। अगर आप fibromyalgia से जूझ रहे हो तो इस वीडियो को अंत तक देखना, क्योंकि इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर की जाएगी। तो देखिए, fibromyalgia एक बहुत सिंपल और आसान तरीके में हम कहें तो एक ओवरऑल बॉडी पेन, मतलब आपके शरीर में दर्द होना। और ये जो दर्द होगा शरीर में अलग-अलग हिस्से में हो सकता है, शरीर की ऊपरी हिस्सा जो अपर बॉडी और लोअर बॉडी निचली हिस्सा, दोनों जगह ही पेन हो सकता है। और ये जो पेन है fibromyalgia की, ये पेन मॉडरेट से लेकर सेवियर तक भी हो सकता है। स्टार्टिंग में बहुत स्लो, धीरे धीरे से लेकर ये बढ़ता हुआ ज़्यादा भी हो सकता है। और ये जो पेन है सिर्फ पेन तक ही ये रिस्ट्रिक्ट नहीं रहेगा, इसके साथ साथ आपको क्या होगा, fatigue होगा, मतलब आपको टायर्डनेस महसूस होगा, आपको लगेगा कि ज़्यादा टाइम में नींद पे रहूँ, सो रहूँ। और जब आप सोने की कोशिश करेंगे तब भी आपको पेन नहीं सोने देगा। तो ये सारे चीज़ fibromyalgia में आता है। अभी आप पूछ सकते हो कि fibromyalgia में मैंने कहा कि बॉडी की पेन, जिसको हम कहते हैं मेडिकल परिभाषा में musculoskeletal pain. मस्कुलोस्केलेटल मतलब muscles और स्केलेटल मतलब skeleton of the body. So दोनों जगह मस्कुलोस्केलेटल पेन मतलब बॉडी के अलग-अलग हिस्से में muscles और स्केलेटन के रिलेटेड एसोसिएटेड स्ट्रक्चर में पेन होना। अभी ये जो पेन, अब कोई कह सकता है कि पेन तो बहुत कारण हो सकता है ना, तो कैसे पता चलेगा कि किसी को पेन जो हो रहा है बॉडी में, शरीर में दर्द हो रहा है, ये दर्द fibromyalgia के वजह से हो रहा है या फिर, फिर किसी और वजह से हो रहा है? हाँ बिल्कुल, तो इसको समझने के लिए आपको जानना होगा कि fibromyalgia में सिर्फ और सिर्फ बॉडी में दर्द ही नहीं रहता, उसके साथ साथ जैसे मैंने कहा आपको टायर्डनेस रहता है, उसके साथ साथ आपको नींद ज़्यादा आएगी, आप ज़्यादा एनर्जी नहीं रहेगा आप में, आप थोड़ा थोड़ा काम करके ही आपको लगेगा कि रेस्ट कर ले, ये सारी चीज़ फील होना। और उसके साथ साथ ये जो पेन है, ये जो दर्द है, बॉडी में दर्द और पेन के टाइप्स भी अलग अलग होते हैं। जैसे कुछ कुछ केसेस में जो fibromyalgia नहीं है वहाँ पर ऐसे पेन होता है जैसे कि कुछ शार्प ऑब्जेक्ट से आपको स्टैब किया जा रहा है, ऐसे ऐसे पॉइंटेड पेन होता है एक जगह पर या कुछ कुछ जगह पर पॉइंटेड पेन। Fibromyalgia में ऐसे पॉइंटेड पेन नहीं होता है। Fibromyalgia का जो पेन है उसको हम डल पेन कहते हैं, मतलब यहाँ पे जो दर्द होता है वो दर्द उतना स्पेसिफिक कोई जगह पर नहीं होता है, ये टोटली फैला हुआ होता है बॉडी के अंदर, अलग अलग हिस्सों में पूरा बॉडी में ये फैला हुआ पेन होता है। और इसको डल पेन मतलब किसी एक जगह बहुत ज़्यादा पेन हो गया ऐसा नहीं होता, यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन होता है पेन का। तो ये दर्द का डिस्ट्रीब्यूशन एक कैरेक्टरिस्टिक टाइप है fibromyalgia की।
अब ये fibromyalgia क्यों होता है, चलिए ये बारे में बात करते हैं कि fibromyalgia क्यों होता है। Fibromyalgia क्यों होता है इसका सही आंसर अभी तक तो हमें नहीं मिला, मगर जो चीज़ हम जानते हैं कि बेसिकली हमारे बॉडी के अंदर नर्व्स होते हैं, न्यूरॉन्स, नर्व सेल्स, जो कि बॉडी में फैला हुआ होता है, हर एक जगह फैला हुआ है। अब ये हर एक जगह से जो है सेंस करता है सारे के सारे चीज़ें। कौन सी चीज़ें सेंस करता है? टेम्परेचर सेंस करता है कि ठंड लग रहा है हमें या फिर गर्मी लग रही है, ये सब चीज़ें सेंस करता है। ये सेंस करता है कि किसी ऐसे मान लीजिए कि कोई बहुत ही पॉइंटेड एक ऑब्जेक्ट हो गया, जैसे कि मैंने ये ले लिया, इसके ऊपर ऐसे हाथ रख दिया ज़ोर से, तो दर्द फीलिंग होगा ना, तो ये एक पेन सेंसेशन है। वैसे ही अगर हीट, एक हीट कुछ चीज़ के अंदर हाथ रखते हैं तो वहाँ पर हमको तुरंत हम हाथ को हटा लेते हैं ऐसे, राइट। तो एक सेंसेशन है। तो ये इसके अंदर एक पेन सेंसेशन है। जैसे मैंने आपको बताया कि जितना जोर से हम किसी जगह पे ऐसे ऐसे अटैक कर रहे हैं तो वहाँ पर पेन हो रहा है। हमारे जो सेंस है स्किन के ऊपर, जो न्यूरॉन स्किन के अंदर जो न्यूरॉन्स है उसके सेंस हो रहा है कि कुछ चल रहा है वहाँ पर, कुछ पेन। तो ये पेन अच्छा होता है। क्यों पेन अच्छा होता है? क्योंकि ये पेन जो है ये सिग्नल ब्रेन तक लेके जाता है और ब्रेन को पता चलता है कि हाँ कुछ ऐसे चीज़ें जो खतरा है हमसे, मतलब जिससे हमें खतरा है और इस चीज़ से हमें हमारे बॉडी पार्ट्स को हटाना है। तो मान लीजिए कि आप बिना देखे ऐसे किसी हॉट प्लेट के अंदर, तवे के अंदर जो गर्म है, ऐसे हाथ को टच करने की कोशिश भी की तो टच होने के साथ साथ आपके हाथ ऐसे उठा, राइट। इसको हम रिफ्लेक्स एक्शन कहते हैं। ये रिफ्लेक्स एक्शन कैसे पॉसिबल होता है? क्योंकि जब भी हाथ जो है हॉट प्लेट को टच करता है तो एक पेन सेंसेशन, ये सेंसेशन ब्रेन पे जाता है, ब्रेन प्रोसेस करके बोलता है इमीडिएटली हाथ को हटाओ, तो बॉडी वो हटा देता है। ये हम सोच के नहीं करते, बॉडी में ऑटोमेटिक ये प्रोसेस चलता है। इसको हम रिफ्लेक्स एक्शन, रिफ्लेक्स आर्क कहते हैं। तो ये रिफ्लेक्स एक्शन चलता है, पेन का ये बहुत बड़ा रोल है यहाँ पर। अभी बात है कि ये जो रोल है, ब्रेन जो है हमारा, दो चीज़ से हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम बना हुआ है। एक तो है ब्रेन और दूसरा चीज़ होता है स्पाइनल कॉर्ड जो ब्रेन के साथ लगा हुआ है, जहाँ पर अलग-अलग नर्व्स ऐसे हमारे पिछले हिस्से में अगर देखें पीठ में, तो ऐसे स्पाइनल कॉर्ड आता है और ऐसे ऐसे नर्व जो है साइड में ऐसे स्प्रेड होता है। तो ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम, और central nervous system particularly brain का एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है कि उसे पता चलता है कि ये जो सेंसेशन आ रहा है वो पेन सेंसेशन है या फिर पेनलेस सेंसेशन है। बहुत आसानी से हमें पता चलता है, ये ब्रेन को पता चलता है। तो अभी बात होता है कि कुछ कारण, कोई इन्फेक्शन के कारण हो सकता है, कुछ ट्रॉमा के कारण हो सकता है, कुछ फिजिकल स्ट्रेस के कारण हो सकता है, कुछ इमोशनल स्ट्रेस के कारण हो सकता है कि लोगों में ये जो ब्रेन और सेंट्रल नर्वस सिस्टम का पेन और पेनलेस सेंसेशन को डिफरेंशिएट करने का जो एक पावर होता है, कैपेबिलिटी होता है, ये कैपेबिलिटी लॉस हो जाता है। जब भी ये कैपेबिलिटी चला जाता है हमारे ब्रेन की कि कौन सा पेनलेस है कौन सा पेन है, तो क्या होगा, कोई भी चीज़ हो जाए, कोई भी चीज़ पेनलेस भी हो, उससे भी हमें पेन महसूस होने लगता है। कोई भी चीज़ उतना पेनफुल ना हो फिर भी हमें वो पेनफुल नज़र आता है। यही कारण है fibromyalgia की। मगर क्या और किस कारण, किस कारण हमारे ब्रेन में ये सब होता है वो क्लियरली अभी तक जाना नहीं गया है।
मगर कारण की बात करें, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हो सकता है कि ये कोई इलनेस मतलब कोई इन्फेक्शन की वजह से हो, कोई बैक्टीरिया या फिर वायरल इन्फेक्शन की वजह से हो जो ब्रेन को ऐसे टारगेट करे। सेकेंड बात हो सकता है कि यहाँ पर अगर आपको कोई फिजिकल स्ट्रेस हो, बहुत बहुत ज़्यादा फिजिकल स्ट्रेस, मान लो कि आप किसी कार एक्सीडेंट से गुजरे हो, तो क्या हो जाता है कि ऐसे हॉरिफिक एक्सीडेंट के बाद लोगों का एक सेंस में ऐसा चीज़ ये, ये दिमाग के अंदर बैठ जाता है, ब्रेन के अंदर बैठ जाता है कि जब भी आप उसके बाद दोबारा कोई गाड़ी को देखते हो दूर से तो आपको लगता है भाई मुझके अं-, आपके अंदर ऐसा कुछ स्ट्रेस आ जाता है, आप जो है स्वेट करने लगते हो, उसके साथ साथ आप सोचते हो कि क्या होगा, तो उस हिसाब से भी ये fibromyalgia जो है ट्रिगर होता है। कोई इमोशनल स्ट्रेस हो ज़्यादा, उससे भी fibromyalgia जो है वो ट्रिगर हो सकता है। और उसके साथ साथ आता है और एक फैक्टर जिसको कहा जाता है जेनेटिक फैक्टर, कि आपके फैमिली हिस्ट्री में अगर fibromyalgia का कुछ एग्जाम्पल्स हैं तो हो सकता है कि फ्यूचर में आपको भी ये चीज़ हो। अभी बात करें कि ये जो fibromyalgia है, ये fibromyalgia हर एक को सेम टाइप में नहीं होता है, मतलब फीमेल्स को, औरत को ज़्यादा होता है देन आदमियों को, तो औरत में ये fibromyalgia ज़्यादा होता है देन मेन। तो ये और एक इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ fibromyalgia. बात करते हैं कि fibromyalgia के symptoms क्या है। देखो fibromyalgia का symptoms starting from the pain. Pain मतलब dull pain throughout the body, upper body lower body दोनों जगह पे पेन रहेगा। सेकेंड थिंग, जो सेकेंड फीचर है वो fatigue, टायर्डनेस होगा। और थर्ड थिंग जो है स्लीपीनेस, आपको ऐसा लगेगा हर वक्त नींद नींद आ रहा है, नींद में जाना है, ऐसा कुछ, टायर्डनेस और स्लीपीनेस। फोर्थ इंपॉर्टेंट जो इसका सिम्टम है वो होता है कन्फ्यूजन, मतलब ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम में ऐसा चेंज करता है, आप कुछ चीज़ों को प्रोसेस नहीं कर पाते, आप इरिटेबल रहते हो और उसके साथ साथ आपका कन्फ्यूजन होता है। तो इसको हम कहते हैं क्लाउड, मतलब जैसे को हम कहते हैं फॉग और फाइब्रोफॉग, इसको कहा जाता है फाइब्रोफॉग, कि जैसे कि आप कंफ्यूज रहते हो, आप डिसीजन ठीक से नहीं ले पा रहे हो ड्यू टू fibromyalgia. तो ये सारे कुछ symptoms हैं और इसके साथ एनजाइटी होता है, इसके साथ स्ट्रेस, स्ट्रेस के साथ एनजाइटी, एनजाइटी के साथ साथ irritable bowel irritable bowel syndrome, तो ऐसा बहुत सारे अलग अलग सेकेंडरी symptoms भी यहाँ पर आ जाता है। तो ये सारे symptoms होते हैं fibromyalgia की। तो चलिए अब बात करते हैं fibromyalgia की treatment के बारे में। क्या हम तो बात कर लिए fibromyalgia क्या है, fibromyalgia क्यों होता है, कारण क्या है और रिस्क फैक्टर क्या है। अभी fibromyalgia का treatment क्या है। देखिए fibromyalgia एक ऐसी डिजीज़ है जिसको डायग्नोस करने के लिए मेडिकल टेस्ट की ज़रूरत तो जनरली है नहीं। आपके डॉक्टर्स फिजिकल एग्जामिनेशन करेगा, ऑब्वियसली मेडिकल टेस्ट कुछ दिया जाएगा ताकि बाकी के जो डिजीज़ है जिससे बॉडी में पेन होता है उसको हम एक्सक्लूड कर पाएँ। उसके बाद अगर ये fibromyalgia डिसाइड होता है तो उसके लिए देखिए कोई क्योर तो है नहीं। बहुत सिंपल टर्म में मैं बताता हूँ आपको, fibromyalgia का कंप्लीट क्योर इलाज नहीं है, क्योंकि fibromyalgia एसोसिएट होता है स्ट्रेस फैक्टर से, एंजाइटी से, टायर्डनेस होता है, तो वो चीज़ लाइफस्टाइल के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो इसका treatment मतलब जब बॉडी में पेन हो तो आप पेन किलर टैबलेट्स ले सकते हो। पेन किलर टैबलेट्स और कैप्सूल जो मेडिकेशंस है अवेलेबल, या फिर आप जो टॉपिकल ऑइंटमेंट लगा के भी पेन को कंप्लीट मतलब कंट्रोल कर सकते हो, उसमें भी कंप्लीट क्योर पॉसिबल नहीं है। जब पेन होगा शायद कुछ लेने पे ठीक होता है, मगर fibromyalgia एक ऐसा बीमारी है जो ऐसे एक्यूट फेज में नहीं रहता, ये क्रॉनिक फेज पे रहता है। पता है क्या डिफरेंस है एक्यूट और क्रॉनिक में? एक्यूट मतलब एक डिजीज, बीमारी जो बहुत जल्द से जल्द ग्रो करे फास्ट और उसके बाद ख़त्म हो जाए, तो फास्ट ग्रोइंग जो फेज है वो एक्यूट फेज है। क्रॉनिक बीमारी वो कहलाता है जो बीमारी धीरे धीरे आपके बॉडी में ग्रो करता है और बहुत दिनों से, सालों से या फिर कंप्लीट लाइफ तक वो रह जाएगा। तो ऐसे ऐसे लाइफ तक रह जाने वाली बीमारी है fibromyalgia, जहाँ पर आप टैबलेट एक दो दिन खा लोगे तो उससे दर्द कम हो जाएगा, इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। और अगर आप लाइफ टाइम पेन किलर्स लोगे तो आपके किडनी प्रॉब्लम्स हंड्रेड परसेंट तय है। तो इसके लिए क्या करना चाहिए आपको? जो करना है उसमें आपको स्ट्रेस फैक्टर को बॉडी से रिलीव करना है, क्योंकि ये पाया गया है कि मैक्सिमम लोग जिनमें fibromyalgia है वो एंजाइटी, सेवियर डिप्रेशन और एंजाइटी की भी पेशेंट्स हैं। तो डिप्रेशन और एंजाइटी जब आएगा तो fibromyalgia को साथ लाएगा, आईबीएस इरिटेबल बाउल सिंड्रोम को साइड साइड में लाएगा। तो ऐसे बहुत सारे डिजीज़ जो स्ट्रेस फैक्टर से ट्रिगर होता है वो सारे डिजीज़ को साथ वो लाएगा। तो आप एक डिजीज़ में नहीं, मल्टीपल डिजीज़ में, मल्टीपल जो बीमारी है ये इसके जकड़ में आ जाओगे। तो इससे अगर आपको छुटकारा पाना है तो आपको क्या करना है, आपकी लाइफस्टाइल को ऐसे मॉडिफाई करना है ताकि आप स्ट्रेस को कम कर पाओ। मैं ये नहीं करूँ एक एकदम से स्ट्रेस को ज़ीरो कोई नहीं कर सकता, क्योंकि हमारे लाइफ ही स्ट्रेसफुल है आज के ज़माने में। मगर आपको कोशिश करना है कि आपकी लाइफ की स्ट्रेस जो है धीरे धीरे कम करता जाए आप, ताकि आफ्टर सर्टेन टाइम ये fibromyalgia का जो पेन है वो कम हो, या फिर उसका एपिसोड ऑफ पेन जो आता है वो बहुत गैप में है। मान लो कि पहले आपको fibromyalgia का पेन महीने के बीस दिन में होता था, अभी धीरे धीरे घटते घटते वो पाँच दिन हो गया, फिर तीन दिन, फिर ऐसा हो कि दो महीने हो गया पेन नहीं हुआ उसके बाद। तो ऐसे करो। तो एनजाइटी फैक्टर को, जिस चीज़ से आपका एनजाइटी हो, जिस चीज़ से आपको ऐसा डर लगता हो, आपको लगता है कि आपको फेस कर रहा करना हो रहा है कुछ ऐसे चीज़ जो आप नहीं पसंद करते हो, तो उससे बाहर आ जाओ। तो इसके लिए आपको लाइफस्टाइल एडजस्टमेंट करना है, आपकी रूटीन के हिसाब से आपको ये मॉडिफाई करना है। सेकेंड थिंग ये होता है कि आप एक हेल्दी exercise करो, exercise की हैबिट मेंटेन करो, और अगर आप हो सके तो exercise हर एक को करना चाहिए, जैसे हो सके जितना हो सके आप उतना ही करो, तो उससे भी आप इस चीज़ से बाहर आ सकते हो। और अगर रेगुलर थेरेपी की बात करें, ऑब्वियसली थेरेपी पर्सपेक्टिव से अवेलेबल है, फिजिकल थेरेपीज अवेलेबल है, और सबसे अच्छा तरीका जो फिजिकल थेरेपी कन्वेंशनल मोड है, physical therapy laser therapy based है, और, और एक तरीका है जिसको हम स्केनार थेरेपी बोलते हैं। तो बेसिकली स्केनार थेरेपी क्या है, इसके बारे में डिटेल जानकारी चाहिए तो आप मेरे दूसरे चैनल सब्सक्राइब करें, शोमू द माइक्रोबायोलॉजिस्ट चैनल को, क्योंकि वहाँ पर मैं स्केनार थेरेपी के ऊपर वीडियो अपडेट करता हूँ, लेज़र फिजियोथेरेपी के ऊपर भी वीडियो अपडेट करता हूँ, और इस चैनल में भी मैं एक वीडियो रिगार्डिंग स्केनार अपलोड कर दूंगा बाद में। तो ये स्केनार थेरेपी है, इस स्केनार थेरेपी से हम क्या कर सकते हैं? तो बेसिकली ये स्केनार थेरेपी डायरेक्टली हमारे जो नर्वस सिस्टम उसके साथ क्रॉस टॉक करता है। जैसे कि मैंने बताया fibromyalgia में क्या होता है कि जो ब्रेन की जो पेन और पेनलेस, इसका जो सेंसेशन का डिफरेंस है ये लॉस हो जाता है, ये चला जाता है। तो स्केनार एक ऐसा डिवाइस है जिससे हम बैटरी ऑपरेटेड डिवाइस, जिससे हम बहुत small amount of current flow करते हैं हमारे नर्व्स में, न्यूरॉन्स में। तो न्यूरॉन क्या करता है, एक रिस्पॉन्स क्रिएट करता है, क्योंकि न्यूरॉन्स के अंदर भी करंट ही दौड़ते हैं, तो जिसको हम नर्व इम्पल्स कहते हैं, नर्व फ्लो कहते हैं, वो सारी चीज़ एक ही होता है कि वो नर्व इम्पल्स। तो वो जो नर्व इम्पल्स है, वो नर्व इम्पल्स को ये मॉडिफाई कर सकता है। मतलब उसको ये, ये ऐसा अगर नेगेटिव कोई नर्व इम्पल्स, मतलब कोई nerve impulse particularly pain response को बढ़ा रहा है, तो उस नर्व इम्पल्स को हम प्रिवेंट कर सकते हैं स्केनार थेरेपी के जरिए, ताकि पेन सेंसेशन कम हो जाए। और अगर कैसे ऐसे ऐसे नर्व इम्पल्स है जिससे कि पेन सेंसेशन नॉर्मली कम होता है, जो कि प्रिवेंटेड है बॉडी, बॉडी के अंदर, हम स्केनार थेरेपी के यूज़ करके उसको स्टार्ट कर सकते हैं ताकि फिर से बॉडी के अंदर जो है हार्मोनी मेंटेन हो पाए और ये जो दर्द का सेंसेशन है कम हो पाए। तो ये सारे चीज़ जो है हम कर सकते हैं विद स्केनार थेरेपी। तो स्केनार थेरेपी कोई भी ऐसे न्यूरोमस्कुलर डिजीज़ के लिए बहुत अच्छा तरीके से काम करता है। प्रैक्टिकली मैंने टेस्ट किया है ये। और ये स्केनर थेरेपी का जो फीचर्स हैं, particularly not only in fibromyalgia, Parkinson's disease में भी बहुत काम करता है, ट्रेमोर्स में ये बहुत अच्छे से काम करता है। तो ये सारी चीज़ हो गई आपकी treatment के बारे में, fibromyalgia के treatment. तो आशा करते हैं कि वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे, और कमेंट सेक्शन में बताइए कि कौन सी हेल्थ वीडियो आपको देखना है फ्यूचर।